Hello guys, this is a Shiksha Upadhyay. आप सभी का हमारे YouTube channel B.El.Ed course में बहुत बहुत स्वागत है। गाइस, आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं communication. गाइस, इसके पहले वाले सेशन में हमने डिस्कस किया था टीचिंग के बारे में और टीचिंग से रिलेटेड जितने भी टॉपिक थे मैंने कवर किया है। अगर आपको अपने course से रिलेटेड या अपने सीटेट या टेट की प्रिपेयर कर रहे हैं उससे रिलेटेड अगर आपको कुछ भी और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप उसके लिए भी कमेंट कर सकते हैं। मैं पूरा कोशिश करूंगी आपका समाधान करने के लिए। तो गाइस, communication को आज कंटिन्यू करते हैं। गाइस, यहाँ आप देख सकते हैं कि what is communication. Communication के बारे में बताया गया है कि communication is an exchange of ideas, feelings और meanings between two or more persons. यानी दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच आप communication को आइडियाज़ के माध्यम से, फीलिंग के माध्यम से, आइडियाज़ यानी विचार, फीलिंग्स यानी कि अपनी भावनाओं के माध्यम से अपने भावों एवं विचारों को व्यक्त कर सकते हैं, एक दूसरे तक पहुंचा सकते हैं, दूसरों को समझा सकते हैं। तो ये सब communication के माध्यम से आप कर सकते हैं। और इस पिक्चर में आप देख सकते हैं कि जो communication है वो कोई विशेष व्यक्ति के बीच नहीं होता है, वो कोई भी दो या दो से अधिक व्यक्ति के बीच हो सकता है। वो चाहे डॉक्टर नर्स के बीच हो, चाहे डॉक्टर या डॉक्टर के मध्य हो, चाहे स्टूडेंट टीचर के मध्य हो, चाहे सोसाइटी के जो अदर पर्सन्स हैं उनके मध्य हो। तो communication जो है अपनी बातों को समझाने के लिए, एक दूसरे तक पहुंचाने के लिए communication का सहारा लिया जाता है। communication स्किल्स भी होती हैं, जैसे कि इंटरव्यू में communication स्किल्स देखा जाता है कि आपके सोचने का जो तरीका है वो आप सोच कर अपने बातों को, अपने वर्ड्स को, अपने हर एक थिंग्स को कैसे एक दूसरे के सामने रख सकते हैं। तो communication का मीन्स यही आप समझ सकते हैं कि अपने भावों एवं विचारों को एक दूसरे के सामने रखना और दूसरों को समझाना। अगर वो व्यक्ति फीडबैक दे रहा है तो मीन्स communication सक्सेस हुआ। चलिए गाइस, अब हम communication के अर्थ एवं परिभाषा पर चलते हैं कि इसकी मीनिंग क्या है, डिफिनीशंस क्या है। तो communication यानी कि सम्प्रेषण शब्द की जो उत्पत्ति हुई है वो लैटिन भाषा के कम्युनिस्ट शब्द से हुई है। सम्प्रेषण शब्द अंग्रेजी भाषा के communication से का हिंदी रूपांतरण शब्द है, जिस कम्युनिस्ट शब्द का तात्पर्य होता है कॉमन या सामान्य। कॉमन या सामान्य सम्प्रेषण शब्द के अंतर्गत प्रेषण क्रिया प्रभावी होती है, जिसका अर्थ होता है किसी विचार यानी कि अपने थॉट्स जो हैं, संदेश यानी जो मैसेज है, अथवा वस्तु को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजना। यानी हमारे जो थॉट्स हैं, हमारे जो मैसेज हैं, उसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजना या एक ब्रेन से दूसरे ब्रेन तक पहुंचाना, एक मस्तिष्क से दूसरे तक, दूसरे ब्रेन तक या दूसरे मस्तिष्क तक पहुंचाना या भेजना। संप्रेषण व्यापक संप्रत्यय है, जिसके अंतर्गत सूचना, विचार या संदेश भेजने का कार्य द्विपक्षीय या बहुपक्षीय होता है। द्विपक्षीय यानी दो लोगों के मध्य, बहुपक्षीय यानी कि दो से अधिक लोगों के मध्य। संप्रेषण की प्रक्रिया भेजने वाला प्रेषक होता है, जो भेजने वाला होता है वो प्रेषक होता है, सेंडर होता है, और जो गेन करने वाला, प्राप्त करने वाला होता है उसे रिसीवर कहते हैं, वो रिसीवर होता है। तो समान रूप से यानी कि प्रेषक जो है वो एक मीडियम के माध्यम में, मीडिया के माध्यम से या मीडियम के माध्यम से वो रिसीवर तक पहुंचाता है। तो गाइज आप यहाँ समझ सकते हैं communication प्रोसेस में कि communication प्रोसेस कैसे होता है। जैसे कि यहाँ जो सेंडर है, ये सेंड करने वाला है मैसेज को, अपने वॉइस को, अपने थॉट्स को ये सेंड करेगा, और ये रिसीवर है ये रिसीव करेगा। इनकोडिंग यानी कि ये इनकोड करेगा, लिखेगा चीज़ों को, और डिकोडिंग यानी कि ये अपने वर्ड्स में या अपने हिसाब से जिस लैंग्वेज में ये सूटेबल है उस लैंग्वेज में कन्वर्ट करके फिर ये उस इंफॉर्मेशन को, उस थॉट्स को गेन करेगा, फिर उसके बाद फीडबैक देगा कि हमें समझ में आया कि नहीं। तो इस प्रकार से communication की जो प्रोसेस होती है वो संपन्न हो जाती है। और एक मीडियम के तहत, मीडिया के तहत communication मीडिया होता है, उसके तहत ये प्रोसेस होता है। तो communication मीडिया कोई भी, कुछ भी हो सकता है। जैसे कि हम मोबाइल के माध्यम से ये हम मैसेज इधर से सेंड करते हैं और उधर से दूसरे मोबाइल पर सेंड करने वाला एक रिसीवर होता है। और मोबाइल जो होती है वो मीडिया होती है जिसके तहत हम अपने थॉट्स को, अपने इंफॉर्मेशंस को दूसरे तक पहुंचाते हैं और दूसरा रिसीव करता है। तो गाइज़ मुझे आशा है आप लोग यहाँ से अच्छे से समझ गए होंगे जो communication प्रोसेस होती है किस तरीके से होती है। तो गाइज़ communication जो है वो दो लोगों के मध्य होता है और दो लोगों से अधिक भी हो सकता है। ऐसा नहीं है कि दो लोगों से कम लोगों के मध्य हो। दो लोगों के मध्य यानी कि अकेला व्यक्ति अपने आप में नहीं communication कर सकता है। वो अपने आप से जैसे कि आत्मनिरीक्षण कर सकता है, अपने आप से बात कर सकता है, लेकिन उसे सम्प्रेषण की क्रिया नहीं मानी जाती है। तो गाइस यहाँ देखते हैं कि सम्प्रेषण की प्रक्रिया में भावों तथा विचारों का एक पक्षीय स्थानांतरण न होकर पारस्परिक रूप से आदान प्रदान होता है। यानी कि एक पक्षी यानी कि केवल एक ही व्यक्ति नहीं भेजता है, सेंड नहीं करता है वो अपनी इन्फॉर्मेशन। अगर वो सेंड करता है तो दूसरा व्यक्ति जो फीडबैक वो ज़रूर देता है अगर उसको समझ में आ जाता है। एक व्यक्ति इनकोड करता है, एक मीडिया के तहत पहुंचाता है रिसीवर तक, और रिसीवर उसे अपने लैंग्वेज में, जिस लैंग्वेज में वो सूटेबल होता है, कन्वर्ट करके उस इंफॉर्मेशन को गेन करता है। तो दो या दो से अधिक व्यक्ति अपने भावों, विचारों एवं संदेशों का आदान प्रदान करते हैं। फिर गाइस अतः हम कह सकते हैं कि सम्प्रेषण प्रेषण करने की, भेजने की, प्रेषण यानी भेजने की, अपनी बात दूसरों तक पहुंचाने की, अपनी बात दूसरों तक पहुंचाने की, अपनी बात दूसरों तक पहुंचाने की तथा दूसरों की बात सुनने की, विचार विनिमय करने की, विचार विनिमय यानी कि अपने विचारों का आदान प्रदान करने की, अभिवृत्तियों, संवेदनाओं, विचारों तथा सूचनाओं एवं ज्ञान नॉलेज के विनिमय करने की प्रोसेस है, प्रक्रिया है। सम्प्रेषण में हम शाब्दिक यानी कि वर्बल एवं अशाब्दिक यानी कि नॉन वर्बल दोनों प्रकार के संकेतों का प्रयोग करते हैं। शाब्दिक एक होता है, एक एक वर्बल यानी कि शाब्दिक और अशाब्दिक यानी नॉन वर्बल। तो वर्बल मीन्स यही होता है कि आप शब्दों के माध्यम से अपने विचारों को, सूचनाओं को एक दूसरे तक पहुंचाते हैं और अशाब्दिक यानी कि आप संकेतों के माध्यम से अपने बातों को दूसरे के तक पहुंचाते हैं। तो गाइज़ ये वर्बल नॉन वर्बल इसके टाइप हैं, इसकी हम डिस्कस आगे वाले सेशन में करेंगे। तो गाइज़ अभी हम इसको केवल मीनिंग और इसकी डिफिनीशन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। फिर गाइज़ एक मनोवैज्ञानिक हैं या हम बोल सकते हैं कि अगर तकनीकी विज्ञान में है या शिक्षण तकनीकी में है तो ये शिक्षा शास्त्री भी हो सकते हैं। तो Edgar Dale, guys Edgar Dale की एडगर डेल जो इसका, इनका नाम है, इनको हम याद रख सकते हैं। जैसे कि गाइस आप इस चित्र में देख रहे हैं जो ये लैपटॉप है, ये डेल कंपनी की है। डेल कंपनी अमेरिकी कंपनी है। तो आप इससे अपना जो हम इसकी डिफिनीसन दिए हैं सम्प्रेषण की, एडगर डेल, आप डेल की, डेल कंपनी से रिलेट करके चीज़ों को याद रख सकते हैं। गाइज अगर आप रिलेट करके चीज़ों को याद करते हैं तो आपके मस्तिष्क में हमेशा स्थायी रहता है। तो गाइज जैसे कि सम्प्रेषण के बारे में अगर कभी भी आपसे कोई पूछ पूछ लेता है या आपको कभी एग्ज़ाम टाइम नहीं याद आ रहा है तो एक दो डिफिनीसन अगर अपने आप से अगर आप इस तरीके से लिख देते हैं तो एग्जामिनर को पता चल जाता है कि आपको communication के बारे में नॉलेज है। तो गाइज़ इसको हम इसीलिए अच्छे से बता दे रहे हैं आपको, जैसे कि डेल से हम याद रख सकते हैं कि एडगर डेल इनकी क्या डिफिनीसन है। चलिए गाइज़ देखते हैं फिर। तो गाइज़ यहाँ एडगर डेल के अकॉर्डिंग है कि सम्प्रेषण विचार विनिमय की मनोदशा व विचारों तथा भावनाओं को परस्पर जानने तथा समझने की प्रक्रिया है, प्रोसेस है। तो गाइज आप उस जो लैपटॉप है, डेल कंपनी का लैपटॉप आता है, वो अमेरिकी कंपनी है, आपको मैंने बताया पहले ही, तो आप इससे याद रख सकते हैं। और लैपटॉप में भी हम communication कर सकते हैं, हम उसमें अपने सूचनाओं को, भाव विचारों को इनकोड करते हैं जो रिसीवर होता है उसको तक पहुंचाने के लिए, और फिर वो भी फीडबैक करता है हमारी चीज़ों को समझ कर। तो हम communication के लिए यूज़ कर सकते हैं लैपटॉप को भी, तो लैपटॉप डेल कंपनी का भी हो सकता है, तो इससे हम इस डिफिनीसन को लर्न कर सकते हैं। सम्प्रेषण विचार विनिमय की मनोदशा में विचारों तथा भावनाओं को परस्पर जानने एवं समझने की प्रक्रिया है, यानी कि जो सम्प्रेषण की communication की जो प्रोसेस होती है उसमें हम अपने विचारों को आदान प्रदान करते हैं और उसे समझते भी हैं और दूसरे तक जो पहुंचाते हैं वो भी उसे समझता है और अपने मनोभाव को वो भी व्यक्त करता है। तो इस तरीके से हम सम्प्रेषण की communication याद रख सकते हैं। और एडगर डेल नाम हम उस लैपटॉप से अगर कोरिलेट करके याद करते हैं तो ये हमें आशा है आप लोगों को याद हो जाएगा।
अगर हम इंग्लिश में देखें इनकी डिफिनीशन है तो communication is the sharing of ideas and feelings in mood of mutuality, यानी कि हम अपने आइडियाज़ का और अपने फीलिंग्स का, भावनाओं का अगर हम शेयर करते हैं एक दूसरे के साथ तो उसे communication कहा जाता है। गाइस आपको जिस लैंग्वेज में सूटेबल लगे, हिंदी या इंग्लिश, आप याद रख सकते हैं। तो गाइस अब हम देखते हैं लुगिस एवं वीगल के अकॉर्डिंग। लुगिस और वीगल जो है इनका मत क्या है सम्प्रेषण के लिए, तो इनका है कि इनके अकॉर्डिंग है, इन्होंने सोच लिखा है कि सम्प्रेषण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा सामाजिक व्यवस्था के अंतर्गत सूचनाओं, निर्देशों तथा निर्णय द्वारा लोगों के विचारों, मतों तथा अभिवृत्तियों में परिवर्तन लाया जाता है। यानी कि इन्होंने सम्प्रेषण को डिफाइन किया है कि निर्देशों, सूचनाओं, निर्णय के द्वारा लोगों के विचारों में, उनकी मतों में, उनकी अभिवृत्तियों में परिवर्तन लाया जा सकता है, चेंजेस लाया जा सकता है। यानी लुगिस एवं विगल, इनका नाम याद रख सकते हैं लुगिस, इसमें भी गा है और इसमें भी वीगल गा है। तो लुगिस और वीगल के अकॉर्डिंग है कि सम्प्रेषण एक प्रोसेस है जिसके द्वारा सामाजिक व्यवस्था के अंतर्गत अपने सूचनाओं का, निर्देशों का, निर्णय द्वारा लोगों के जो विचार हैं उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि सूचनाओं, निर्देशों तथा निर्णय, यानी कि अगर कोई भी बालक है उसको नहीं समझ में आ रहा है तो उसको हम निर्देश देते हैं, डायरेक्ट डायरेक्शन देते हैं, तो उसमें भी हम सम्प्रेषण का यूज़ करते हैं। निर्णय यानी कि अगर हम किसी को इन फ्यूचर के से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, कोई भी सुझाव दे रहे हैं, उनको सजेस्ट कर रहे हैं, तो हम डिसीजन जो देते हैं तो डिसीजन भी हम सम्प्रेषण यानी कि communication के माध्यम से देते हैं। तो ये लुगिस एवं वीगल के अकॉर्डिंग है कि हम निर्देशों, निर्णय और सूचनाओं के द्वारा लोगों के विचारों को परिवर्तन कर सकते हैं। फिर गाइस उसके बाद है लीगन्स के अकॉर्डिंग, इन लुगिस एवं वीगल के अकॉर्डिंग जैसे था वैसे लीगन्स के अकॉर्डिंग है सम्प्रेषण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा दो से दो या दो से अधिक लोग विचारों, तथ्यों, भावनाओं तथा प्रभावों आदि का इस प्रकार परस्पर विनिमय करते हैं कि सभी लोग प्राप्त संदेशों को, मैसेज को समझ जाते हैं। सम्प्रेषण में संदेश देने वाले तथा संदेश ग्रहण करने वाले के मध्य संदेशों के माध्यम से समन्वय स्थापित किया जाता है। यानी जो सम्प्रेषण किया जाता है अपने भावों एवं विचारों को, उसे दूसरों को भी समझाया जाता है, खुद भी समझा जाता है। फिर उसके बाद जो मैसेज है हमारा, मैसेज के द्वारा जो सेंडर है और रिसीवर, इन दोनों के मध्य समन्वय स्थापित किया जा सकता है या किया जाता है। ये लीगन्स के अकॉर्डिंग है समन्वय स्थापित करना, यानी कि जो आ, हम इसको एकदम सिंपल लैंग्वेज में याद रख सकते हैं कि अपने भाव एवं विचारों को एक दूसरे को समझाकर रिसीवर और सेंडर के मध्य मैसेज के द्वारा या मीडिया के द्वारा, जो मीडियम है जिसके द्वारा भेजा जा रहा है, तो उसके बीच समन्वय स्थापित कर सकते हैं। फिर गाइस उसके बाद है एंडरसन के अकॉर्डिंग, इन्होंने कहा है कि सम्प्रेषण एक गत्यात्मक प्रक्रिया है। गत्यात्मक यानी डायनेमिक प्रोसेस है। व्यक्ति चेष्टा अथवा अचेतन रूप से दूसरों की संज्ञानात्मक ढांचे को उपकरणों या साधनों द्वारा प्रभावित करता है।
यानी जो व्यक्ति है वो चेष्टा अथवा चेतन रूप से दूसरे के जो संज्ञानात्मक ढांचे हैं, यानी कि जो उस वस्तु संज्ञान यानी कि वस्तु के बारे में जानकारी, संज्ञान मीन्स यही होता है इसका शाब्दिक अर्थ कि कोई भी वस्तु है तो उस वस्तु के बारे में जानकारी, जैसे कि अगर कोई भी चीज़ है, जैसे कि बुक है तो बुक के में क्या लिखा हो सकता है, जैसे कि उसमें पढ़ने की जो चीज़ें हैं वो लिखी रह सकती हैं, तो इसके जैसे बुक से हमें याद हो सकता है कि पढ़ने वाले चीज़। तो संज्ञान यानी कि उस वस्तु के बारे में, वस्तु विशेष के बारे में जानकारी होना। तो संज्ञानात्मक ढांचे को उपकरणों या साधनों द्वारा प्रभावित करता है, यानी जो वस्तु के बारे में जो जानकारी है वो उपकरणों या साधनों द्वारा प्रभावित हो सकती है। तो सम्प्रेषण को इन्होंने गत्यात्मक प्रक्रिया यानी कि डायनेमिक प्रोसेस माना है। Communication is a dynamic process in cognitive structure of the other through symbolic tools और मीन्स, यहाँ आप देख सकते हैं। फिर गाइस उसके बाद है न्यूमर तथा समर के अकॉर्डिंग। समर यानी कि जो सीजन होता है, जो हमारा वेदर होता है, उसमें से समर, ऑटम, ये सब में से एक समर होता है, मीन्स गर्मी। तो हम इनकी जो इनका नाम है न्यूमर और समर से याद रख सकते हैं। समर याद हो ही गया, न्यूमर यानी मर, यहाँ भी मर है, यहाँ भी मर है, तो हम इस तरीके से कोरिलेट करके नाम को याद रख सकते हैं। इनके अकॉर्डिंग क्या है डिफिनीशन communication की देखते हैं गाइस। संप्रेषण दो या दो से अधिक, संप्रेषण दो या दो से अधिक व्यक्तियों द्वारा विचारों, तथ्यों, मतों अथवा भावनाओं का आदान पढ़ने, आदान प्रदान करने की कला है। यानी कि व्यक्ति दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य communication होता ही है, तो दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य अपने विचारों को, थॉट्स को, अपने मतों को, अपनी भावनाओं को, फीलिंग्स को शेयर करने की एक कला है, आर्ट है। इन्होंने कहा है कि जो संप्रेषण है वो दोनों, वो दो या दो से अधिक मध्य लोगों के मध्य अपने भावों को, अपने विचारों को आदान प्रदान की एक कला है, आर्ट है। Communication is an exchange of ideas, facts, opinions और emotions by two or more persons. फिर गाइस उसके बाद है एमसी एमरी तथा अन्य के अकॉर्डिंग, एमरी तथा अन्य के अकॉर्डिंग इन्होंने कहा है कि साधारण शब्दों में संप्रेषण एक या एक से अधिक व्यक्तियों के मध्य विचारों, सूचनाओं, अनुभूतियों के आदान प्रदान करने की कला है। इनके अकॉर्डिंग है कि जो अगर हम साधारण शब्दों में बात करें तो संप्रेषण एक या एक से अधिक व्यक्तियों के मध्य, इन्होंने एक या एक से अधिक व्यक्तियों के मध्य माना है। जो communication होता है वो दो लोगों के मध्य होता है। तो ये एमरी तथा अन्य के अकॉर्डिंग हो गया। अगर इंग्लिश में हम डिफिनीशन देखें तो simply defined communication is the art of transmitting ideas, informations and attitude from one person to another persons. फिर गाइस उसके बाद है लास्ट डिफिनीशन कीथ डेविस के अकॉर्डिंग।
सम्प्रेषण सूचनाओं एवं समझ को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाने की प्रक्रिया है। यानी सम्प्रेषण का इन्होंने यही मीनिंग बताया है कि सूचनाओं का या अपने समझ को, यानी जो हमने सोच रखा है, जो हमारे थॉट्स हैं, उसको दूसरे व्यक्तियों तक पहुंचाने की एक प्रोसेस है। इन्होंने एक प्रोसेस माना है। अगर इंग्लिश में इसकी डिफिनेशन देखें तो communication is the process of passing information and understanding from the persons to another persons. यानी कि जो इंफॉर्मेशन है उसको एक दूसरे, एक से दूसरे व्यक्तियों के पास पहुंचाने की एक प्रोसेस है और इसमें हम अपने अंडरस्टैंडिंग यानी अपनी समझ को और अपने इंफॉर्मेशन को एक से दूसरे व्यक्तियों तक पहुंचाते हैं। तो गाइज मुझे आशा है, उम्मीद है आप लोगों को आज का सेशन हमारा बेहद पसंद आया होगा। कम, जो communication है, सम्प्रेषण है, वो अच्छे से समझ में आया होगा। तो गाइज अगर आपको समझ में आ गया है तो ये communication को अपने दैनिक जीवन में भी यूज़ कीजिए। अगर आपको समझ में आ गया है तो फीडबैक दीजिए, तभी हमारा और आपका जो communication है वो संपूर्ण होगा। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video के साथ। Thank you guys.